जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं दिनेश यादव एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जब से राजस्थान पुलिस की एग्ज़ाम समाप्त हुई है उसके बाद से लेकर अब तक राजस्थान पुलिस की तरफ से कोई भी अपडेट आपको रिजल्ट को लेकर देखने को नहीं मिल रहा था, जो कि पहली बार आपको इतने दिन के बाद में, एग्जाम होने के बाद में पहली बार कोई अपडेट निकल के सामने आया है। अब हम कह सकते हैं कि रिजल्ट आपका कब तक जारी हो जाएगा और कब तक नहीं होगा, और आगे की जो प्रोसेस है वो किस प्रकार चलेगी। जो लेटर कल जारी हुआ है कई विद्यार्थियों के, वो लेटर अभी तक समझ में नहीं आया कि उस लेटर में क्या है, किस प्रकार से प्रोसेस होगी और कैसे कैसे आपके रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर होंगे। इसी को लेकर आज अपन चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप भी चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि राजस्थान पुलिस से संबंधित जो भी अपडेट हैं वो आपको रेगुलर मिलती रहे। दोस्तों, चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपको पता है कि यहाँ पे राजस्थान पुलिस के अलावा किसी भी प्रकार की कोई अदर वैकेंसी की यहाँ पे जानकारी नहीं दी जाती है। केवल फिलहाल राजस्थान पुलिस को लेके ही जो भी अपडेट है यहाँ पे आपको उपलब्ध करवाई जाती है। इसलिए मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और विद्यार्थियों में भी शेयर इसको ज़रूर करें। सबसे पहले मैं बात करूँ जो लेटर जारी हुआ है, अब कई विद्यार्थियों के इस चीज़ को लेकर सके कि सर ये किस प्रकार का लेटर जारी हो गया, आगे की जो प्रोसेस है उसमें कोई चेंज बदल बदलाव है या जो प्रोसेस होने वाली है वो किस प्रकार से होगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो प्रोसेस होने वाली है आगे की, पिछली भर्तियों में जो प्रोसेस चलती थी वैसी ही सेम प्रोसेस है। इसमें किसी भी प्रकार का कोई बदलाव यहाँ पे नहीं किया गया है। बदलाव अगर है तो वो एक ही है कि ये लेटर आपके सामने आ गया। पिछली भर्तियों में अगर अपन देखें तो ऐसे लेटर बाहर नहीं आते थे, ये लेटर आप सबके सामने आया है यहाँ पे निकल के। तो अब मैं सबसे पहले बता दूं, क्योंकि आपने देखा होगा अलग-अलग यूनिट से आपके अलग-अलग यहाँ पे फॉर्म भरवाए गए थे, उसी के अनुसार रेंज वाइज यहाँ पे आपके फिजिकल करवाए गए थे पुलिस मुख्यालय के द्वारा। और उसी टाइम पे आपसे जो भी एडिशनल आपकी क्वालिफिकेशन थी उनके यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे संबंधित जो भी रेंज आपका मुख्यालय जहाँ आपके फिजिकल आयोजित हुए थे वहाँ से आपके जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स थे वो ले लिए गए थे, यानी कि जिनके आपको एक्स्ट्रा नंबर यहाँ पे मिलेंगे। अब क्या हुआ, पुलिस मुख्यालय ने अलग-अलग जूरी बोर्ड या मेंबर गठित करके उनके अध्यक्ष बना के एक बोर्ड गठित कर दिया कि ये बोर्ड, इस बोर्ड का काम होगा, यानी कि जो भी मेरिट लिस्ट है वो जारी करने का। वो मेरिट लिस्ट जारी करके अलग-अलग जगह से वो मेरिट लिस्ट बनाएंगे। जैसे मान लीजिए अगर आपका अजमेर जिला है, अजमेर जिले से आपने एग्जाम दी है, तो अब क्या होगा, अजमेर जिले का यहाँ पे बोर्ड गठित कर दिया गया है। उस बोर्ड में कौन-कौन होंगे, क्या होंगे, वो अभी अपन देखेंगे। उस जो बोर्ड मेरिट लिस्ट बनाएगा, अब ध्यान रखना इस चीज़ को, उस मेरिट लिस्ट में आपके जो भी एडिशनल क्वालिफिकेशन है, यानी कि आपके आपके पास में एनसीसी होगा, आपके पास में होमगार्ड होगा, आपके पास में पुलिस का डिप्लोमा होगा, या और अदर एक्स्ट्रा बेनिफिट अगर आपने आपको मिलते हैं, किसी चीज़ के नंबर आपको मिलते हैं, वो सब नंबर जोड़ के वहाँ पे मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। और वहाँ से वो मेरिट लिस्ट ओपन नहीं होगी, वो मेरिट लिस्ट बना के पीएचक्यू को भेजी जाएगी। वहाँ से वहाँ पे उन सभी अध्यक्ष, बोर्ड का जो अध्यक्ष है और जो सदस्य हैं, बोर्ड के मेंबर हैं, उनके साइन वगैरह होके बिल्कुल मेरिट लिस्ट प्रॉपर तरीके से तैयार करके वो मेरिट लिस्ट पीएचक्यू को भेजी जाएगी। दूसरी चीज़ आपने देखा होगा, जब ये लिस्ट इस प्रकार मेंबर की लिस्ट कब जारी हुई थी, जब 2020-21 की भर्ती चल रही थी, 21 की, 21 या 22 में भर्ती चल रही थी, जब उसकी वेटिंग आई थी और वेटिंग जारी करने के लिए इस प्रकार के मेंबर या बोर्ड का गठन किया गया था कि यानी कि बोर्ड बना के आप अब जो भी रिव्यू करके जो भी वेटिंग में आने वाले कैंडिडेट हैं उनको आप शामिल करिए आगे नेक्स्ट चरण में। तो इस प्रकार की लिस्ट सबसे पहले उस टाइम पे देखने को मिली थी। उस टाइम पे इस प्रकार का बोर्ड का गठन किया गया था। बोर्ड का गठन पहले भी होता था, लेकिन लिस्ट इस प्रकार की सामने नहीं आती थी। लिस्ट पहली बार सामने निकल के आई है उसी भर्ती की जो वेटिंग जारी हुई थी उस समय से ये लिस्ट निकल के सबके सामने आई है। और अब मैं आपको लेटर बताता हूँ कि इस लेटर में क्या है क्या नहीं है। सबसे पहले लेटर आपको दिख रहा होगा और आपने लेटर देख भी लिया होगा, कल शाम को लेटर सबके पास में आ गया था। अब सबसे पहले अपन देखते हैं कार्यालय महानिदेशक पुलिस राजस्थान जयपुर, और ये इसमें नंबर वगैरह जो भी डिस्पैच होता है वहाँ उसके नंबर यहाँ पे लिखे हुए हैं और दिनांक आप देख सकते हैं 12/8/2024। क्या दे रखा है इसमें, कांस्टेबल भर्ती 2023 के 3578 पदों की भर्ती हेतु अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता मापतोल परीक्षा दिनांक 28/12/2000 से 30/12/2000 तक आयोजित की गई थी। सबको पता है दिसंबर में आपके फिजिकल 28 से 30 तक आयोजित किए गए थे, जिसमें सफल रहे कांस्टेबल सामान्य, दूरसंचार चालक, घुड़सवार, श्वान दल के अभ्यर्थियों की दिनांक 13/6/2024 से 14/6/2024 तक आयोजित कंप्यूटर आधारित परीक्षा, यानी कि 13 और 14 जून को आपकी यहाँ पे एग्जाम आयोजित करवाई गई थी, सीबीटी बेस एग्जाम। अब ध्यान से समझना इसमें क्या है, तक आयोजित कंप्यूटर आधारित परीक्षा सीबीटी में सफल रहे अभ्यर्थियों एवं कांस्टेबल बैंड पद के आवेदकों की चयन की कार्रवाई हेतु राजस्थान पुलिस अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ नवासी के नियम 23 में निहित प्रावधान अनुसार जिला यूनिटवार निम्नलिखित अधिकारियों का चयन बोर्ड गठन किया जाता है। अब आप ये मत सोचना कि इसमें केवल बैंड के या जो भी जिनका ट्रेड होगा, जैसे ड्राइवरों का, केवल उन्हीं के लिए ये बोर्ड गठन किया गया है। नहीं दोस्तों, ये बोर्ड आपका जनरल कांस्टेबल से लेके चाहे आपका टेलीकम्युनिकेशन हो, C I D I हो या कोई सी भी आपकी यूनिट हो, किसी भी प्रकार की ट्रेड हो, सबके लिए ये बोर्ड यहाँ पे गठन किया गया है और सबके लिए प्रावधान है इसमें सब यूनिट के लिए। तो इसमें सबसे पहले अपन बात करते हैं, देखो इसमें आपका अजमेर जिला सब दे रखा है तीसरे नंबर पे। अजमेर जिले में जो अध्यक्ष कौन होगा यहाँ पे, अध्यक्ष है महानिरीक्षक पुलिस अजमेर रेंज, यानी महानिरीक्षक किसे बोलते हैं, आईजी को बोलते हैं। यानी कि रेंज का जो मुखिया होता है, रेंज का सर्वे सर्वा होता है वो, और रेंज का जो अधिकारी होता है वो आईजी होता है। और आपको पता होगा जिले का जो अधिकारी होता है वो एसपी होता है, यानी कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। फिर है इसमें अध्यक्ष कौन हो गए आपके, महानिरीक्षक पुलिस अजमेर रेंज। फिर है सदस्य सचिव कौन है, पुलिस अधीक्षक जिला अजमेर। और महानिदेशक द्वारा जो अपने डीजीपी साहब हैं उनके द्वारा जो सदस्य मनोनीत किया गया है, एक सदस्य इसमें कौन होगा कि जीआरपी के जो एसपी साहब होंगे वो यहाँ पे सदस्य होंगे। यानी कि तीन जो अधिकारी हैं उनका यहाँ पे बोर्ड बनाया गया है। एक कौन हो गया आपका, आपके जो आईजी साहब हैं, एक कौन हो गए उस संबंधित जिले के एसपी साहब हो गए। एक जो सदस्य आएंगे वो कौन आएंगे, जीआरपी के जो एसपी साहब हैं वो होंगे। और फिर आपका रिजल्ट यहाँ पे जारी होगा। इस प्रकार से सभी जगह से अलग-अलग यहाँ पे जो बोर्ड का गठन किया गया है, बोर्ड में कौन-कौन होंगे, कौन-कौन सदस्य होंगे, ये सब इसमें दे रखा है। अब आगे क्या इनको निर्देशित किया गया है, क्या कहा गया है। चयन बोर्ड नियमानुसार अभ्यर्थियों की चयन प्रक्रिया की कार्रवाई कर समग्र वरीयता सूची, चयन सूची में बोर्ड प्रोसीडिंग महानिदेशक पुलिस राजस्थान के अनुमोदन हेतु प्रेषित करेगा। सबसे पहली चीज होगी कि यहाँ से आपकी मेरिट लिस्ट तैयार होगी। मेरिट लिस्ट तैयार होने के बाद में जाएगी आपकी पीएचक्यू, और पीएचक्यू से उस मेरिट लिस्ट पे अनुमोदन का मतलब होता है कि साइन यहाँ पे वहाँ पे वेरीफाई उसको किया जाएगा कि हाँ ठीक है, आप इसको अब डिक्लेयर कर सकते हो, और फिर वो रिजल्ट यहाँ पे जारी किया जाएगा। अनुमोदन का मतलब होता है जैसे किसी प्रस्ताव को पास करवाना होता है तो उस पर साइन या सहमति जरूरी होती है। इसी प्रकार यह फाइल आपकी पहले यहाँ से क्लियर होने के बाद में सब नामों की उसमें लिस्ट होगी और वो लिस्ट तैयार होकर जयपुर जाएगी। जयपुर से पीएचक्यू और पीएचक्यू साइन होने के बाद में फिर संबंधित जिला उसको डिक्लेयर करेगा कि ये आपकी लिस्ट है, और वो आपकी मेन पुलिस की वेबसाइट पे ही यहाँ पे जारी होगा। ये प्रोसेस आपकी यहाँ पे रहने वाली है, सेम पिछली भर्तियों की तरह ही प्रोसेस रहने वाली है। और फिर आपका कहना होगा कि सर इसमें क्या दो गुना होंगे, तीन गुना होंगे। देखो दोस्तों, मैं मेरे अकॉर्डिंग मैं फिर कह रहा हूं आपको कि लिस्ट आपकी एक गुना की यहाँ पे जारी होने वाली है, दो या तीन गुना की यहाँ पे लिस्ट जारी नहीं होगी, क्योंकि इसमें कोई चेंज बदलाव नहीं है। पिछली बार की भर्तियों की तरह ही सारी प्रोसेस यहाँ पे की जा रही है। लिस्ट एक गुना की जारी होगी, एक गुना की लिस्ट जारी होने के बाद में पीएचक्यू से जैसे ही अनुमोदित होगी वो लिस्ट संबंधित जिला मुख्यालय इसको जारी कर देगा पुलिस की वेबसाइट पर। ये प्रोसेस आपकी यहाँ पे रहने वाली है और यही इस लेटर में कहा गया। और अब कहना होगा आपका कि सर रिजल्ट कब तक जारी होगा। रिजल्ट दोस्तों आपका मैंने पहले भी बता दिया, सेम एक दिन में सबका रिजल्ट यहाँ पे नहीं आएगा, सबका अलग-अलग, जैसे आज दो तीन यूनिट का आ गया, चार का आ गया, ऐसे ऐसे आपका रिजल्ट यहाँ पे जारी होगा। जो बोर्ड जितनी जल्दी यहाँ पे प्रोसेस करेगा उतनी ही जल्दी उससे संबंधित यूनिट का रिजल्ट यहाँ पे जारी होगा। और अब आप तैयार रहें आपके मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स में कमी पूर्ति है वो ज़रूर पूरा कर लें, क्योंकि बाद में इतना समय आपको मिलेगा नहीं। और जो भी मेरे साथी ट्रेड टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं और जो ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, चाहे ड्राइवर की तैयारी कर रहे हैं, चाहे बैंड की तैयारी कर रहे हैं, चाहे और अदर तैयारी कर रहे हैं, तो वो अब अपनी तैयारी जारी कर दें। जिनको भी अगर ड्राइवर का ट्रेड टेस्ट क्लियर करना है तो वो ड्राइवर टेस्ट की तैयारी अब शुरू कर सकते हैं। अब ज़्यादा समय यहाँ पे लगने वाला नहीं है। अब आप रिजल्ट के भरोसे भी ना बैठे कि रिजल्ट और टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम रिजल्ट में यहाँ पे नहीं लगने वाला है। तो आप अपनी ट्रेड की तैयारियों को पूरी तरीके से यहाँ पे आप जारी रखें, उसमें किसी भी प्रकार की कोताही नहीं बरतनी आपको। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।